नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास भी एटीएम कार्ड नहीं है और अगर आप गूगल पे यूज़ करना चाहते हो, गूगल पे अकाउंट बनाना चाहते हो, तो किस तरीके से आप जो है Bina Atm Card Ke आप गूगल पे अकाउंट बना सकते हो और गूगल पे को आप यूज़ कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना और गाइस आपको ऑल पर सेट कर लेना है। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, अगर आपके पास भी एटीएम कार्ड नहीं है और अगर आप गूगल पे को यूज़ करना चाहते हो, गूगल पे पर अपना अकाउंट बनाना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। गूगल पे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना और गाइज़ आपको गूगल पे की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद जैसे आप गूगल पे एप्लीकेशन ओपन करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो जिस भी नंबर से आप अपना अकाउंट बनाना चाहते हो, सिंपली गाइस यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो नंबर आपका बैंक अकाउंट में लिंक हो। तो यहाँ पर आपको उस नंबर को टाइप करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपको जो है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। तो गाइस मैंने यहाँ पर जो है ओटीपी टाइप कर लिया है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर हमारा जो है अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही आप ओटीपी डालोगे इसके बाद आपका जो है अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद आपको गूगल पे पर अपना बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है सिंपली यहाँ पर आपको अपने बैंक को सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज मैं यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद आपका जो भी नंबर आपके जो है बैंक अकाउंट में लिंक है, आपको उस नंबर को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा और यहाँ पर आपका जो है बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो अकाउंट यहाँ पर फाइंड हो चुका है और हमारा जो है अकाउंट यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा अकाउंट यहाँ पर फाइंड हो चुका है और हमारा जो है बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक हो चुका है। तो मैंने जो है पहले से अपनी यूपीआई आईडी यहाँ पर क्रिएट करके रखी थी, इसलिए यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर बैंक अकाउंट लिंक हो चुका है।
लेकिन अगर आपके पास जो है एटीएम कार्ड नहीं है तो किस तरीके से आप जो है अपना यूपीआई पिन सेट करके अपना जो है बैंक अकाउंट प्रॉपरली ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो है बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे आप जो है प्रोफाइल पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपको बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपने जो भी बैंक अकाउंट ऐड करा उस पर आपको क्लिक करना है। तो वही जैसे ही आप अपना यूपीआई पिन सेट करोगे तो वहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको अपने कार्ड की डिटेल डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कार्ड नंबर और इसके बाद यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड की जो है एक्सपायरी डेट डालने का ऑप्शन तो मिल जाएगा। तो अगर आपके पास जो है एटीएम कार्ड नहीं है तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको जो है अपना पेटीएम एप्लीकेशन में आपको जो है पेटीएम पेमेंट बैंक स्टार्ट कर देना। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप पेटीएम एप्लीकेशन में पेटीएम पेमेंट बैंक खोलोगे तो वहाँ पर आपको जो है जैसे आप पेटीएम पेमेंट बैंक ओपन करोगे तो आपको जो है साथ में वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, वर्चुअल डेबिट कार्ड पर आपका जो है डेबिट कार्ड नंबर होता है और इसके अलावा यहाँ पर आपको एक्सपायरी डेट और मंथ भी शो हो जाते हैं। वहाँ पर ये जो है आप पेटीएम पेमेंट बैंक के कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट डाल सकते हो। इसके बाद आपका जो है यहाँ पर एटीएम कार्ड ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर ये कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप अपना जो है एटीएम कार्ड ऐड नहीं करते हो तो वहाँ पर होगा क्या कि जब भी कोई पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में तो आ जाएंगे, क्योंकि आपका बैंक अकाउंट तो है वो यहाँ पर लिंक हो चुका है, लेकिन आप किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे। जी हाँ दोस्तों, आप गूगल पे से किसी को भी पैसे भेज नहीं पाओगे। लेकिन अगर आप जो है गूगल पे के वॉलेट में अगर आप पैसे ऐड करते हो, मनी ऐड करते हो, तो गूगल पे वॉलेट से आप जो है मोबाइल रिचार्ज कर पाओगे, बिल पेमेंट कर पाओगे, किसी को भी पैसे भी भेज पाओगे। तो यहाँ पर आप वॉलेट को तो यूज़ कर पाओगे, लेकिन आप जो है अपने बैंक अकाउंट से किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे। लेकिन आप अपने बैंक अकाउंट में पैसे को रिसीव कर पाओगे अगर आप एटीएम को ऐड नहीं करते हो। लेकिन अगर आप एटीएम कार्ड ऐड करना ही चाहते हो तो यहाँ पर आपको जो है पेटीएम पेमेंट बैंक का वर्चुअल डेबिट कार्ड क्रिएट कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर आप एटीएम कार्ड डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ और इसके बाद जैसे ही यहाँ पर आप पेटीएम एप्लीकेशन में अपना वर्चुअल डेबिट कार्ड ऐड करोगे, इसके बाद आपको जो उस नंबर को डालना है और आपको जो है यहाँ पर बैंक अकाउंट में भी आपको पेटीएम पेमेंट बैंक सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर जैसे आप अपना पेटीएम में यहाँ पर वर्चुअल डेबिट कार्ड क्रिएट कर लोगे, इसके बाद आपको ऊपर की ओर इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पेटीएम बैंक सेलेक्ट करना होगा। जी हाँ दोस्तों, पेटीएम पेमेंट बैंक आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको जहाँ पर डेबिट कार्ड डालने का ऑप्शन मिले वहाँ पर आप पेटीएम पेमेंट बैंक का वर्चुअल डेबिट कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट डाल सकते हो और इसके बाद आपका जो है बैंक अकाउंट में जो है वर्चुअल डेबिट कार्ड ऐड करने से आपका अकाउंट लिंक हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अगर आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो इस तरीके से आप जो है गूगल पे अकाउंट चला सकते हो। गूगल पे पर आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।